सभी प्यारे व्यूअर्स का वार्म वेलकम करता हूँ Yet Your English Tutor पे। आज है शनिवार और आज अपने एक स्पेशल क्लास करने वाले हैं द इकोनॉमिक्स टाइम्स इस न्यूज़पेपर के एक आर्टिकल पे बेस्ड। आर्टिकल का नाम है इंफॉर्मेशन Bottleneck। ये आर्टिकल आपको बताता है कि कैसे सरकार ने अब मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट से आरटीआई के तहत इंफॉर्मेशन लेने को मुश्किल बना दिया है। अब ज़्यादा एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन आप ले नहीं पाएंगे सरकार से आरटीआई के अंडर। चलिए शुरू करते हैं। छोटा सा आर्टिकल है, छोटी सी क्लास है, अपना क्विज देख लो। छः क्वेश्चंस आपके सामने हैं। आर्टिकल को पढ़ो और जो चीज़ें आपको सिखाई जाएं इस क्विज पे आपको अप्लाई करनी है। सॉल्यूशंस क्लास के लास्ट में करवाऊंगा। आइए कुछ नया सीखते हैं। ऑलराइट, कह रहा है जी इंफॉर्मेशन Bottleneck। ये Bottleneck वर्ड शायद आपके लिए नया होगा, बड़ा इंपॉर्टेंट सा वर्ड है। एक बार इस पर नज़र डालते हैं फटाफट से। देखिए ये होती है Bottleneck, ये है बॉटल और ये है बॉटल की नेक। इस बॉटल में चाहे दस लीटर पानी हो, लेकिन जैसे ये पानी जब नेक पे आएगा ना, यहाँ पे इसका फ्लो रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा। ऐसा नहीं है इस बोतल को आपने उल्टा कर दिया तो सारा पानी सीधे बाहर निकल जाएगा, ऐसा नहीं है। आप गिलास को उल्टा करो सारा पानी गिर जाएगा, लेकिन बॉटल को उल्टा करोगे तो नहीं गिरेगा, क्योंकि बॉटल की नेक में होती है रुकावट यानी कि रेस्ट्रिक्शन। यहीं से इस वर्ड को हमने उठाया है Bottleneck। आम जो है बोलचाल की भाषा में इसका मतलब होता है किसी चीज़ के फ्लो के अंदर आने वाली बाधा, रिस्ट्रिक्शन। कह रहा है वैसे ही अब इंफॉर्मेशन में भी Bottleneck आपको देखने को मिलेगा। आरटीआई एक्ट लगा करके अब हर तरह की इंफॉर्मेशन आप नहीं ले पाएंगे। आगे बात समझ में? Bottleneck वर्ड को तस्वीर के साथ समझा दिया है, हमेशा इसको याद रखें। आपके रास्ते की रुकावट, ऑब्स्टेकल या हिंड्रेंस को बोलते हैं Bottleneck। चलिए Bottleneck किसने लगाया है और क्यों लगाया है, टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे, यहां से पता लगेगा। कह रहे the government's move to restrict public access to environmental clearance information seems dubious. कह रहे सरकार का जो मूव है, सरकार की जो हरकत है, किस चीज़ की भाई हरकत है, रेस्ट्रिक्ट करने की, पाबंद करने की पब्लिक के एक्सेस को, लोगों की पहुंच को। अच्छा, कहाँ तक पाबंद करेंगे लोगों की पहुंच को, कहाँ रोकने जाने से रोकेंगे? ये पाबंद किया गया है एक्सेस उस इंफॉर्मेशन तक जो है एनवायरमेंटल क्लियरेंस की, जो है एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट से मिलने वाली जो सैंक्शन है, मंजूरी है, जो क्लियरेंस है, उस चीज़ से रिलेटेड। कह रहे सरकार का मूव इस इंफॉर्मेशन को लोगों के हाथ से खींचने का, इस इंफॉर्मेशन तक लोगों को ना पहुंचने देने का, ये दिखाई देता है थोड़ा सा डूबियस, थोड़ा सा क्वेश्चनेबल। डूबियस हर वो चीज़ है जिस पे आपको डाउट्स हों, जिसके आपको, जिस पे आपको कुछ, जिसकी इंटीग्रिटी में, ऑनेस्टी में आपको चक्कर लगे है ना, सस्पिशियस या क्वेश्चनेबल बोलते हैं डूबियस को। तो सरकार ये मूव तो चल रही है और इसके पीछे बहाना भी कर रही है कि हमने जो भी किया है वो कानून के दायरे में रह के किया है, लोगों की भलाई में किया है। लेकिन इस मूव को देख करके यही लगता है कि सरकार की मंशा ठीक नहीं है, जानबूझ करके एनवायरनमेंट से जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन को लोगों से दूर किया जा रहा है ताकि एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट्स को धड़ल्ले से देश में चलाया जा सके।
मूव की वर्ब है सीम्स, डूबियस आपने देख लिया। एक्सेस का मतलब होता है आपकी पहुंच, आपकी उपलब्धता। जिस भी चीज़ तक आपकी पहुंच होती है ना, वहाँ पे इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं आप। जैसे आप अच्छे स्कूल में पढ़ते हो तो आप बोल दो भाई I have access to good education, मेरे पास उपलब्धता या पहुंच है अच्छी शिक्षा तक, अच्छी तालीम तक, है ना। तो जहाँ भी एक्सेस हो टू लगा के बताएं, नाउन फॉर्म में एक्सेस अपने बाद टू लेता है। चलो आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल की वोकैब आपको दिखाएंगे। छोटा सा आर्टिकल है, ज़्यादा वोकैब इसमें है नहीं, हाँ ग्रामर के हिसाब से अच्छा आर्टिकल है। वोकैब देख लेते हैं, एक लाइक और एक शेयर जरूर से दें। और उसी के साथ में जिन बच्चों को ज़रूरत है गाइडेंस और सपोर्ट की अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए, तो ज़रूर ही डाउनलोड करें Yet Your English Tutor app को। आपकी अपनी ऐप है, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। ऐप पे आपको मिलेंगे कोर्सेज, जैसे कि राइटिंग का कोर्स है। यहाँ पे बिल्कुल बेसिक से आपको मैं English में लिखना सिखाता हूँ, पहले थ्योरी फिर साथ में प्रैक्टिकल और प्रैक्टिस। किसी भी एग्जाम का डिस्क्रिप्टिव आप इससे क्रैक कर सकते हैं, चाहे यूपीएससी हो, सीएपीएफ हो, जुडिशरी हो, बैंकिंग हो। सिक्सटी टू एटी आवर्स का कोर्स है, फ़ायदा ले सकते हैं, हज़ारों लोग ले चुके हैं। बेसिक से सिखाने वाला कोर्स है राइटिंग का। इसी के साथ में आपको कोर्स मिलेगा बैंकिंग का। बैंकिंग कोर्स में बैंक के सारे exams, clerical, PO, prelims, mains, हर वैरायटी का क्वेश्चन आपको यहाँ पे तैयार करवाया जाता है, बिल्कुल लॉजिक के साथ में। एसएससी का कोर्स भी अवेलेबल है, एसएससी के सभी एग्जाम्स का प्रीलिम्स और मेंस इसमें कवर्ड है। हर क्वेश्चन को डिटेल्ड अप्रोच के साथ में आपको यहाँ तैयार करवाया जाता है। मार्क्स को सीधे सीधे बूस्ट करने के लिए एसएससी बैंक कोर्स से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ऐप से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, ये टीम का व्हाट्सअप नंबर है, इस पर व्हाट्सअप करें। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। चलिए आज की वोकैब शीट उनतीस अप्रैल, इंफॉर्मेशन Bottleneck, हर दिन की अलग कर दी है, जितना फ़ायदा हो सके इन वोकैब शीट्स का लो। पुराने आर्टिकल्स भी इनकी हेल्प से आप जो आप प्ले कर सकते हैं। चलिए आज का पहला वर्ड है स्पीशियस। देखिए ये स्पीशियस वर्ड है ना, इस वर्ड को कभी भी इस वर्ड से कंपेयर मत करना या कंफ्यूज मत करना, जो है स्पेशियस। स्पीशियस, स्पेशियस। स्पीशियस मतलब जिसमें सस्पिशन हो, जो डाउटफुल हो, मिसलीडिंग हो, झूठा हो, बरगलाने वाला हो, डूबियस हो। और स्पेशियस का मतलब है जो स्पेस से भरा हो, जो खुला हो, हवादार हो। स्पेशियस एक रूम होगा, स्पीशियस कोई क्लेम या दावा या कोई स्टेटमेंट होगी। ठीक है, तो दोनों अलग वर्ड्स हैं। ये स्पीशियस हो गया सस्पिशन से भरा हुआ, और ये स्पेशियस होगा जिसमें खूब सारा स्पेस हो। चलिए, all claims of the company prove to be specious. Company के सारे दावे झूठे निकले, स्पीशियस निकले, मिसलीडिंग या इनऑथेंटिक जो है प्रूव हुए। स्पीशियस को डिसइंजेन्युअस, डूबियस या स्पूरियस भी बोलते हैं। डिसइंजेन्युअस वर्ड मैंने आपको ब्रेक करवा के दिखाया हुआ है बहुत बार, जो पुराने स्टूडेंट्स हैं इसको जानते हैं। आज करवा नहीं रहा हूँ, लेकिन फिर कभी आएगा तो इसको ब्रेक करके याद आपको ब्रेक करके रखना है, बड़ा आसान सा वर्ड है ये। ठीक है, चलो नेक्स्ट वर्ड की तरफ आ जाओ, रॉबस्ट।
देखिए रॉबस्ट का मतलब होता है मजबूत, स्ट्रॉन्ग, स्टर्दी, जिसमें स्ट्रेंथ हो, जो वेल बिल्ट हो, जो पावरफुल हो। Thanks to a robust financial ecosystem, Indian economy manage to withstand major economic recessions of the past. एक मजबूत, थैंक्स टू एक मजबूत यानी रोबस्ट फाइनेंशियल इकोसिस्टम की वजह से, थैंक्स टू का मतलब होता है की वजह से यानी बिकॉज ऑफ। तो कह रहे हैं एक अच्छे या मजबूत फाइनेंशियल सिस्टम की वजह से भारत की इकोनॉमी जो है उसका जो इकोसिस्टम है उसने मैनेज किया है विदस्टैंड करना, सामने से झेलना बड़े-बड़े आर्थिक तूफानों को, आर्थिक मंदियों को पास्ट में आने वाली। चलिए वर्ड आर्टिकल में देखेंगे आज। अगला वर्ड है नरिश, बहुत बार आ गया पिछले वीक में ये। नरिश का मतलब है पालना पोसना, किसी को नरिशमेंट देना, किसी को डेवलप करने के लिए, ग्रो करने के लिए मदद करना, इसको एनकरेज करना, फीड करना, फोस्टर करना, चेरिश करना, सभी इसके सिनोनिम्स हैं। किसी चीज़ को फूलने फलने के लिए, बढ़ावा देने के लिए यूज़ होते हैं। जैसे आपके माँ बाप है ना, वो आपको नरिश कर रहे हैं, आपके टीचर्स हैं वो आपको इंटेलेक्चुअली नरिश कर रहे हैं, आपके समाज, आपके दोस्त जो हैं आपको इमोशनली नरिश कर रहे हैं। हर आदमी से आप नरिशमेंट ले रहे हो, ले रहे हो और ज़िंदगी में ग्रो करने की कोशिश कर रहे हो। Trade is a very useful tool to nourish the ties between two countries. व्यापार जो है एक बड़ा ही यूजफुल सा उपकरण है, टूल है, जरिया है नरिश करने का, पोषण देने का रिश्तों को दो कंट्रीज़ के बीच में। तो जिन दो कंट्रीज़ में अच्छे व्यापार हो गए उनके बीच में जंग होना बड़ा ही मुश्किल होता है। चलिए लास्ट वर्ड है, सेकंड लास्ट आज का, मायोपिक। अगर आपके नंबर लगाए ना, चश्मा लगाए आपके ग्लासेस, और आप दूर का नहीं देख पाते हैं, आपको दूर से आदमी आ रहा है, गाय आ रही है, समझ नहीं आता, तो आप जो चश्मा लगाते हैं वो चश्मा है मायोपिया का। मायोपिया English में एक बीमारी होती है, मतलब English में क्या वैसे बीमारी होती है, और मायोपिया का मतलब होता है शॉर्ट साइटेडनेस। आपकी साइट जो है, नज़र अब शॉर्ट हो चुकी है, दूर का आप नहीं देख पाते। तो मायोपिक वर्ड को इस तरह से आपको याद रखना है, ठीक है। English में जो बीमारी है ना मायोपिया, वहीं से मायोपिक वर्ड बना हुआ है। अब देखो ये सिर्फ नज़र जो है ना, फिजिकल नज़र की बात नहीं हो रही। अगर आप एक ऐसे आदमी हैं जो दो दिन से आगे का सोच ही नहीं पाते हैं, बस आज क्या खाऊंगा और कल कैसे सोऊंगा, कहाँ रहूंगा, परसों का नहीं पता, तो भी आप एक मायोपिक पर्सन है, आपकी फ्यूचर देखने की नज़र जो है छोटी है, शॉर्ट है। तो ये वर्ड दोनों ही तरीके से याद रखना, आंखें कमज़ोर हों या किसी आदमी का आगे देखने का नज़रिया कमज़ोर हो। In a myopic move the government again increase the tax on fuel. एक बहुत ही शॉर्ट साइटेड मूव में, एक ऐसी हरकत में जो मायोपिक थी, सरकार ने बढ़ा दिया है फिर एक बार फ्यूल के ऊपर टैक्स को, यानी कि ईंधन के ऊपर जो है टैक्स को। चलिए, मायोपिक का बिल्कुल उल्टा होता है फार साइटेड, जो आदमी दूर का देख पाता हो आंखों से, या फिर जो आदमी दूर तक का अंदाज़ा लगा पाता हो अपनी बुद्धि से। फार साइटेड वर्ड आर्टिकल में आया नहीं है, लेकिन आपसे क्विज में मैंने आज पूछा है। फार साइटेड, मायोपिया के उल्टा फार साइटेड, उसके सिनोनिम लिख रहा हूं यहाँ पे दो अच्छे अच्छे, क्लियरवॉयंट ठीक है, जुडिशियस, जुडिशियस और सगेशियस, प्रूडेंट भी होता है। ये तीनों उस तरह के लोग हैं जो दूर की नज़र रखते हैं, हर मामले में आगे का सोचने की क्षमता रखते हैं। क्लियरवॉइंट, जुडिशियस और सगेशियस। लास्ट वर्ड है आज का इंपेरेटिव। इंपेरेटिव का मतलब होता है एक ऐसी चीज़ जो बड़ी एसेंशियल है, आपके लिए फ़र्ज है, आपको निभाना ही है। It is an imperative, it is an imperative that the government should cut down its import budget. ये एक ज़रूरी चीज़ है कि सरकार कटौती करे अपने इंपोर्ट के बजट में, इंपोर्ट करना चीज़ों को कम करे। नेसेसिटी, ऑब्लिगेशन, एक्सीजेंसी इसके सिनोनिम्स हैं। ये वर्ड आर्टिकल में इंपेरेटिव देखेंगे। डिटेल में वोकैब करवा दी है, कोशिश करता हूँ वर्ड्स को फील के साथ में आप समझ पाएँ, और यही तरीका है, मैं बार बार बता रहा हूँ वोकैब को याद करने का। आप लाइन से जो याद करते हो ना, दस दस बीस बीस वर्ड्स वोकैब के, ऐसे वोकैब कभी याद नहीं होगी। तीन लाख वर्ड है English में, कितने याद कर लोगे? तो रीडिंग करो, साथ साथ में कॉन्टेक्स्ट के साथ में वर्ड्स को समझो। बार बार रीडिंग करोगे ये वर्ड्स आएंगे, दिमाग में बैठ जाएंगे। जल्दी से आ जाओ आर्टिकल पे, एक समरी दे दें आपको। समरी ये है कि राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट में अब एनवायरमेंटल क्लियरेंस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन शायद आप ना ले पाएँ, सरकार ने एक नया कानून बना दिया है। और ये क्या इंफॉर्मेशन होती है? मान लीजिए आपके घर के सामने डैम बन रहा है, घर के आसपास, तो आप सरकार से अब ये इंफॉर्मेशन नहीं मांग सकते आरटीआई में कि ये डैम बनने के पीछे कौन कौन सी क्लियरेंस आपको चाहिए थी, क्या नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की जो क्लियरेंस मिल चुकी है आपको, है ना। तो जो क्लियरेंस क्लियरेंस मिलनी चाहिए वो इन्फॉर्मेशन अब आपको नहीं मिलेगी। हमारा आर्टिकल ये कह रहा है कि ये जो है ना एक मायोपिक मूव है। आज आप कुछ प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाने के लिए इस इंफॉर्मेशन को रोक दे रहे हो, लेकिन ये तानाशाही काम है, लॉन्ग टर्म में एनवायरनमेंट को भी नुकसान करेगा और देश को भी नुकसान करेगा। तो ये काम सरकार को नहीं करने चाहिए। सजेस्टिंग टोन में लिखा हुआ आर्टिकल है। चलिए अब शुरू करते हैं। The Indian Ministry of Environment has come under scrutiny for its decision to limit public access to information on projects seeking clearance for their ecological impact. कह रहे जो भारत की मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है, जो मौसम का मंत्रालय है, द लगेगा, सरकारी मिनिस्ट्री है। कह रहे जी ये अंडर स्क्रूटनी आ गई है। When you come under scrutiny तो आप जांच के शक के दायरे में आ जाते हैं। स्क्रूटनी का मतलब होता है जांच, इन्वेस्टिगेशन। तो कह रहे जी भारत का भी जो मौसम मंत्रालय है ये भी शक के दायरे में आ चुका है, कम अंडर स्क्रूटनी हो गया है। और क्यों हुआ है भाई? अपने उस डिसीजन की वजह से, उस फैसले की वजह से। कौन सा फैसला? फैसला वो है जो लिमिट करेगा, जो पाबंद कर देगा लोगों की पहुंच को, पब्लिक के एक्सेस को। और किस चीज़ के लिए? उस इंफॉर्मेशन के लिए जो लोग मांगते हैं, प्रोजेक्ट करते हैं। और कैसे प्रोजेक्ट? वो प्रोजेक्ट जिनको सीक करना होता है, जिनको ज़रूरत होती है क्लियरेंस की, सरकार से अप्रूवल की। और किस वजह से? उनके इकोलॉजिकल इम्पैक्ट की वजह से, उन प्रोजेक्ट्स के पर्यावरण पे बड़े असर की वजह से। तो कोई बड़ा प्रोजेक्ट अगर हो रहा है ना, तो उसमें हज़ारों अप्रूवल लगती हैं हर मिनिस्ट्री से। अब उस अप्रूवल का डेटा पब्लिक सरकार से नहीं मांग सकती आरटीआई एक्ट में। सरकार ने अप्रूवल ली है, सरकार ने अप्रूवल नहीं ली, ये सिर्फ सरकार को पता है।
बात समझ रहे हो ना, मोटी मोटी क्या कहना चाह रहा है। मिनिस्ट्री की वर्ब है has come, when you come under scrutiny तब आप आते हो शक के दायरे में, सवालों के घेरे में, जांच के दायरे में। एक्सेस के बाद में टू लगेगा। क्लियरेंस आपको समझा दिया, अप्रूवल, सैंक्शन। इकोलॉजिकल इंपैक्ट मतलब पर्यावरण का असर, इकोलॉजी मतलब एनवायरनमेंट को इकोलॉजी बोलते हैं। ये जो कम अंडर स्क्रूटनी है ना, जिसका मतलब मैंने आपको बताया शक या जांच के दायरे में आना, इसके लिए एक और इडियम English में बनी हुई है, और वो इडियम क्या है? अंडर अ क्लाउड। जब आप अंडर अ क्लाउड होते हो ना, मान लो एक क्लाउड आपके सर पे आ गया तो आपके ऊपर काले बादल आ गए ना, हिंदी में बोलते हैं काले बादल आना। तो जब काले बादल आ गए हैं तो आप एक ऐसे आदमी हैं जिसकी इंटीग्रिटी पे कोई शक किया जा रहा है, जिसकी है ना, जिसके काम धंधों को अब जो थोड़ा जांच किया जाएगा। काले बादल के जो है दायरे में अब आपकी इन्वेस्टिगेशन चालू हो चुकी है। तो ये बिल्कुल कम अंडर स्क्रूटनी का सिनोनिमस इडियम है, याद होना चाहिए। सिनोनिमस इडियम दिमाग के एक कोने में बना के रखो। और देखो ये इडियम जो है ना, इसको अंडर द वेदर से कम जो है कंफ्यूज मत करना। अंडर द वेदर होने का मतलब होता है बीमार होना, to be ill, to be ill और सिक। इडियम वाली सीरीज के अंदर इस इडियम को मैंने कहानी के साथ आपको बताया है। जहाज पे कोई आदमी बीमार हो जाता है तो जहाज के निचले सिरे में उसको डाल देते हैं, निचले हिस्से में वेदर नहीं होता तो वो अंडर द वेदर होता है, इसलिए उस आदमी को बीमार या सिक बोलते हैं। तो वो कहानी वाला सिस्टम याद रखना, चैनल के होम पेज पे इडियम्स आपको करवा दी गई हैं। अब और आगे बढ़ो, ये दोनों इडियम पूछूंगा क्विज में। कह रहा है जी the move which undermines transparency and tips the scale in favour of project proponents raises questions about the integrity of the clearance process. कह रहे ये वही हरकत है जो अंडरमाइन करती है, कमज़ोर बनाती है, वीकन या डेबिलिटेट करती है पारदर्शिता को, क्लैरिटी को, ट्रांसपेरेंसी को, और साथ ही साथ पलड़े को झुकाती है, टिप द स्केल करती है, पलड़े को झुकाती है। और किसके फेवर में? उन लोगों के जो प्रोजेक्ट के प्रोपोनेंट्स हैं, जो किसी प्रोजेक्ट के समर्थन में हैं, वो कॉन्ट्रैक्टर्स, वो बड़े बड़े बिल्डर्स जिनको मज़ा आता है उनको कोई प्रोजेक्ट मिले हज़ारों लाखों करोड़ का। तो ये जो मूव है ना, इस टाइप की मूव जो है ये खड़ा करती है क्वेश्चंस को, सवालों को, और किस बारे में? इंटेग्रिटी के बारे में, ऑनेस्टी के बारे में, क्लियरेंस प्रोसेस की, वो प्रोसेस जिससे किसी प्रोजेक्ट को क्लियरेंस मिलती है। आई बात समझ में? तो ये मूव जो है ना, ये बड़े बड़े बिल्डरों के हक में है। इस मूव के बाद में अब क्लियरेंस प्रोसेस पे सवाल उठने लगेंगे, क्योंकि उस प्रोसेस का डाटा सरकार अब पब्लिक से शेयर करना बंद कर देगी। मूव आपका सब्जेक्ट है, वर्ब इसकी रेजिस, मूव सिंगुलर, वर्ब भी सिंगुलर है ना, वर्ब भी सिंगुलर। विच आया मूव के लिए, मूव सिंगुलर है तो विच की वर्ब भी सिंगुलर। अंडरमाइन करना, किसी चीज़ को कमज़ोर बनाना, डेबिलिटेट करना, वीकन, क्रिपल, पैरालाइज, है ना। और देखो ये विच की दूसरी वर्ब है टिप द स्केल्स। देखिए स्केल का मतलब तराजू, टिप का मतलब झुकाना। जब आप टिप द स्केल करते हैं तो आप तराजू के पलड़े को किसी के फेवर में या किसी के अगेंस्ट में झुका रहे हैं। तो tip the scales in favour of someone, किसी के हक में पलड़े को झुकाना। और tip the scales in against of somebody, तो किसी के, समझ गए ना, किसी को नुकसान देने के लिए दूसरी तरफ पलड़े को झुकाना। हिंदी की इडियम्स हैं, अंग्रेजी में लिखी गई हैं। और आगे बढ़ो, इंटेग्रिटी आपको बता दिया, आपकी ट्रस्टवर्दीनेस, आपकी ऑनेस्टी, आपका भरोसेमंदी। प्रोपोनेंट वो आदमी है जो सपोर्ट करता है किसी मामले को, किसी भी काम को। प्रोपोनेंट का बिल्कुल उल्टा है ओपोनेंट, ऐसा आदमी जो किसी मामले के खिलाफ हो, अपोज करने वाला हो। ठीक है, प्रोपोनेंट ओपोनेंट एक दूसरे के एंटोनिम्स। कह रहे हैं while the government claims it is not, it has not barred public access and is merely aligning the system with the right to information law और RTI law, it fails to recognise the dangers of limiting access to information. कह रहे जहां हमारी सरकार साफ साफ मना कर देती है, दावा ठोक के कि ये कह देती है कि हमने तो कोई नहीं रोका, हमने तो कोई बार नहीं किया, कोई बैन नहीं लगाया लोगों के एक्सेस को इस इंफॉर्मेशन तक, और हम जो हैं खाली खाली अलाइन कर रहे हैं हमारे सिस्टम को, हिसाब से ढाल रहे हैं हमारे सिस्टम को आरटीआई एक्ट के, राइट टू इंफॉर्मेशन लॉ के। तो सरकार तो क्या साफ साफ मुकर गई, हमने तो कुछ नहीं कहा, सब कुछ वैसा का वैसा ही है, हम तो थोड़ा बहुत चेंज कर रहे हैं ताकि आरटीआई के हिसाब से अपना सिस्टम ढाल सके। कह रहे जो भी कह दे सरकार, फिर भी ये सरकार फेल कर गई है, नाकामयाब हो गई है इस चीज़ को पहचानने में कि जो डेंजर है ना, जो खतरे हैं, जो है लिमिट करने के, रेस्ट्रिक्ट करने के इंफॉर्मेशन के एक्सेस को, एक्सेस टू इंफॉर्मेशन को। और कौन सी information? Which serves as a vital tool for countering the weaknesses of environment impact assessment process and public consultations mandated for projects. ये वही इंफॉर्मेशन है, ये वही ज़रूरी इंफॉर्मेशन है जो सर्व करती है, जो बन करके आती है, जो अपनी सर्विस देती है एक ज़रूरी जरिए के तौर पे, और वो जरिया है जो है काउंटर करने का, आ, खंडन करने का, है ना, कॉन्ट्राडिक्ट करने का, उन कमजोरियों को जो है एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट की प्रोसेस की। एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट क्या होता है? सरकार खुद ही किसी भी प्रोजेक्ट का एनवायरमेंटल इंपैक्ट जो है असेस करती है। तो सरकार की प्रोसेस में जो खामियां है ना, उसी को काउंटर करने का जरिया था ये इंफॉर्मेशन। और पब्लिक कंसल्टेशंस को जो मैंडेटेड है किसी प्रोजेक्ट के लिए, पब्लिक में जो बातचीत जो जरूरी है किसी बड़े प्रोजेक्ट को लाने के लिए। ये सेंटेंस सबसे लंबा था और सबसे इंपॉर्टेंट सेंटेंस है पढ़ने के हिसाब से, स्ट्रक्चर के हिसाब से। एक बार रिपीट कर रहा हूँ, फिर इसकी स्ट्रक्चर देख लेना। सरकार ने दावा ठोका, इसने तो कोई बार नहीं किया पब्लिक के एक्सेस को, और ये खाली खाली अलाइन विद कर रही है, ढाल रही है अपने सिस्टम को आरटीआई के हिसाब से। चाहे ये कुछ भी कह ले, वहीं ये सरकार नाकामयाब रही है पहचानने में उस खतरे को जो है रोक देने का, लिमिट कर देने का, इंफॉर्मेशन तक आम आदमी की पहुंच को। और ये कौन सी इंफॉर्मेशन है? ये वही इंफॉर्मेशन है जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जरिया होती है सरकार द्वारा की गई इम्पैक्ट असेसमेंट प्रोसेस।
और पब्लिक कंसल्टेशन प्रोसेस में आने वाली वीकनेसेस को काउंटर करने का। तो सरकार हो सकता है इम्पैक्ट असेसमेंट प्रोसेस आधे अधूरी करवाए, पब्लिक से भी ज़्यादा कंसल्टेशन ना करवाए और बोल दे हमने करवा दी। तो इसमें जो कमियां सरकार छोड़ेगी ना, उन कमियों को हम इसी इंफॉर्मेशन के जरिए पकड़ा करते थे। अब मेरे ख्याल से सेंटेंस पकड़ने आप लगे होंगे। गवर्नमेंट की वर्ब है क्लेम्स, इट की वर्ब है हैज़ नॉट बार्ड, इट आया गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर। बार करना, किसी को रोकना, प्रोहिबिट करना, बैन करना किसी काम के लिए, समझ गए ना। गवर्नमेंट की दूसरी वर्ब है is aligning. Government claims that it has not barred and it is aligning, ये इट की दूसरी वर्ब है। अलाइन विद करना, किसी चीज़ को दूसरी चीज़ के हिसाब से ढालना, उसी के साथ सेम लाइन में एडजस्टमेंट करके लाना। इट की वर्ब है फेल्स, इट आया सरकार के लिए। विच की वर्ब है सर्व्स, विच आया है इंफॉर्मेशन के लिए, ठीक है, इंफॉर्मेशन के लिए। असेसमेंट मतलब जायजा, अप्रेजल, किसी चीज़ की वैल्यूएशन। वाइटल मतलब इंपॉर्टेंट, नेसेसरी या इसेंशियल। आगे बढ़ते हैं। सबसे लंबा सेंटेंस यही था ना, पाँच मिनट लगा दिए इस पर। अब ये छोटा सा पैराग्राफ है। कह रहा है जी, in its effort to protect the environment and promote sustainable development, the ministry must find a way to strike a balance. कह रहे जी अपनी इस कोशिश में जो है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की और प्रमोट करने की ऐसी डेवलपमेंट को, ऐसे विकास को, ऐसी प्रगति को जो सस्टेनेबल है, जो टिकाऊ है लॉन्ग टर्म में। ऐसा नहीं है 2023 में ऐसा कुछ विकास किया कि 2050 में लेने के देने पड़ गए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट और प्रोटेक्ट द एनवायरनमेंट, दोनों कामों को करने के एफर्ट में हुआ क्या, कह रहा है हमारी मिनिस्ट्री को ढूंढना होगा एक तरीका, मस्ट फाइंड अ वे कि ये स्ट्राइक कर सके बैलेंस को, ये बैलेंस बना सके। और कौन सा बैलेंस बना सके, कह रहे जी that prioritises the environment while fostering growth. वैसा बैलेंस जो कि प्रायोरिटाइज करता हो, जो कि वरीयता देता हो, प्राथमिकता देता हो हमारे एनवायरनमेंट को, और जबकि साथ ही साथ फोस्टर या इनकरेज करता हो, नर्चर करता हो ग्रोथ को यानी विकास को। तो ऐसा कुछ बैलेंस जो है मिनिस्ट्री को बनाना पड़ेगा। एनवायरनमेंट भी जरूरी है, ग्रोथ भी जरूरी है, एक तरफ अपना पलड़ा नहीं झुकने देना। मिनिस्ट्री की वर्ब है मस्ट फाइंड, है ना, दैट की वर्ब है प्रायोरिटाइजेस, दैट आया स्ट्राइक बैलेंस के लिए, बैलेंस के लिए, बैलेंस सिंगुलर तो दैट की वर्ब भी प्रायोरिटाइजेस सिंगुलर। फोस्टर करना, प्रमोट करना, नर्चर करना, इनकरेज करना, किसी को पालना पोसना, बड़ा करना, तो ग्रोथ को हमें फोस्टर करने की ज़रूरत है। स्ट्राइक बैलेंस का मतलब आप समझ ही गए हैं, दो चीज़ों में बैलेंस को यानी स्थिरता को लाना। अच्छा, और क्या करें, कह रहे जी this can be achieved by promoting transparency, establishing robust check and balances and earning the trust of the people and project developers. कह रहे हैं ये चीज़ जो है ना, ये तभी अचीव हो सकती है जब आप प्रमोट करें एक तो ट्रांसपेरेंसी को यानी कि क्लैरिटी को, और इस्टेब्लिश करें अच्छे चेक और बैलेंसेस को। रोबस्ट का मतलब है अच्छे मजबूत, चेक्स एंड बैलेंसेस का मतलब होता है सिस्टम के अंदर जो मॉनिटरिंग का मैकेनिज्म है, कोई जाति ना हो रही हो, चेक लगाओ, बैलेंस करने के लिए कुछ टूल हो, है ना। तो ऐसे मॉनिटरिंग टूल्स को हमें इस्टेब्लिश करने में मदद करेगा और साथ ही अर्न करने में, जीतने में उस भरोसे को भी जो है लोगों का और प्रोजेक्ट के डेवलपर्स का, यानी कि बड़े-बड़े ठेकेदारों का। आगे बात समझ में? तो this can be achieved by three things. First thing by promoting transparency, second thing by establishing robust, robust check and balances, and third thing and earning the trust of people. ये इसलिए बता रहा हूँ, ध्यान दिया करो स्ट्रक्चर को। बाय प्रेपोजिशन, वर्ब की आईएनजी फॉर्म, वर्ब की आईएनजी फॉर्म और वर्ब की आईएनजी फॉर्म। चलो और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है although legally aligned with the RTI, the ministry's decision to limit access to information is short sighted and does not serve own interest. कह रहा है कि हालांकि लीगली अलाइंड है, हालांकि कानूनी तौर पे जुड़ा हुआ है, अलाइंड विद है, एडजस्टमेंट के हिसाब से ही है आरटीआई एक्ट के, फिर भी ये जो डिसीजन है मिनिस्ट्री का, चाहे लीगली कितना भी सही हो, जो डिसीजन है लोगों की पहुंच को लिमिट करने का इंफॉर्मेशन तक, कह रहा है ये डिसीजन शॉर्ट साइटेड है, दूर का नहीं सोच सकता है, ये बहुत शॉर्ट साइटेड डिसीजन है और ये सर्व नहीं करता है मिनिस्ट्री के खुद की भलाई को, ऑन इंटरेस्ट को। आई बात समझ में? डिसीजन की वर्ब है पहली is decision is short sighted, दूसरी वर्ब है डज नॉट सर्व, सर्व क्या करना है ऑन इंटरेस्ट। शॉर्ट साइटेड आपको बता चुके हैं, मायोपिक, इम्प्रैक्टिकल, इम्प्रूडेंट, जो दूर का ना सोच पाता हो, और फार साइटेड वो आदमी है जो दूर का सोच लेता हो और इसलिए उसको बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं, क्लियर, क्लियर वॉयंट, ठीक है। जुडिशियस भी बोल सकते हैं, प्रूडेंट भी बोल सकते हैं, सगेशियस भी बोल सकते हैं। ये सारी वोकैब उसी को याद होगी जो रोज क्लासेस कर रहा है। मेरी मत करो, किसी भी टीचर की कर लो, पर रोज पढ़ना है आपको, खुद से पढ़ना है, और नहीं समझ में आता है तो क्लास देखनी है, अपने आप वोकैब आपकी ऑटोमेटिकली तैयार हो जाएगी। ऑन से पहले हमेशा पॉजेसिव लगेगा, my own, your own, our own, their own, her own, his own, its own. तो यहाँ सरकार के लिए ना, मिनिस्ट्री के लिए इट्स ऑन लिखाना जरूरी था, ऑन से पहले इट्स का इस्तेमाल होना चाहिए था। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी given that the global examples of ecological and health damage resulting from a lack of transparency and inadequate regulatory framework, it is imperative that the Indian government adopts a more open and accountable approach to ensure sustainable and equitable development. ये सेंटेंस लंबा है लेकिन आसान है और इसमें पड़ी हुई एक एरर, अगर एरर आप ढूंढ सको तो बताना। कह रहे जी गिवन दैट देखते हुए इस चीज़ को, गिवन दैट का मतलब क्या है, इस चीज़ को कंसीडर करते हुए। अच्छा किस चीज़ को भाई, अंतर्राष्ट्रीय उदाहरणों को, ग्लोबल एग्जाम्पल्स को, और किसके, जो है इकोलॉजिकल और हेल्थ डैमेज के, पर्यावरण और स्वास्थ्य में पड़ने वाले नुकसान के। और कौन सा नुकसान, वो नुकसान जो रिजल्ट फ्रॉम हुआ है, जो फलस्वरूप आया है लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी के और इनएडिक्वेट रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के।
विश्वास जो है स्पष्टता के अभाव की वजह से और या फिर सरकार के रेगुलेटरी ढांचे की इनएडिक्वेसी की वजह से। कह रहे जी इस चीज़ को देखते हुए जितनी भी डैमेज दुनिया में कहीं भी पड़ी है लोगों की हेल्थ पे या कहीं के एनवायरनमेंट पे, जो सरकार की ट्रांसपेरेंसी या रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की वजह से आई है, कह रहा अगर इनको समझ लेना, सारे एग्जाम्पल्स देख लें, तो कह रहा है जी ये बड़ी ज़रूरी चीज़ हो जाएगी, इंपेरेटिव हो जाएगी आज ही कि सरकार जो है वो अडॉप्ट करे, अपनाए एक ज़्यादा ओपन और खुली या अकाउंटेबल अप्रोच को, जिम्मेदारी वाले नज़रिए को, ताकि इंश्योर किया जा सके लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल यानी टिकाऊ और बराबरी वाली यानी कि एक्विटेबल डेवलपमेंट को। आगे बात समझ में? तो ये जो सरकार कर रही है ना इंडिया में, ये तानाशाही काम दुनिया की बहुत सरकारें कर चुकी हैं। कह रहा है आप हिस्ट्री से सीख ले लो, ग्लोबल एग्जाम्पल्स बहुत सारे रखे हैं आपके नक्शे कदम में, बहुत सारे दोनों लोगों ने जो है ऐसे काम करके हेल्थ और इकोलॉजी को नुकसान पहुंचाया है। तो कह रहा है थोड़ी सबक ले लो और समझ जाओ इस बात को कि ये बड़ा ज़रूरी है कि आप एक ओपन और अकाउंटेबल अप्रोच रखो ताकि डेवलपमेंट ऐसी हो जो टिकाऊ भी हो और हर आदमी के लिए हो, एक्विटेबल हो, जिसमें इक्विटी हो। इंडियन गवर्नमेंट की वो है अडॉप्ट्स, इट की वो है इस। इंपेरेटिव आप देख चुके हैं, एसेंशियल ड्यूटी, अर्जेंसी, एक ऐसी चीज़ जो करनी जो है बड़ी ही ज़रूरी है, ऑब्लिगेशन। चलो इनएडिक्वेट मतलब अपर्याप्त। कॉन्सेप्ट ये था, इसमें गलती ये थी कि गिवन और गिवन दैट के बीच का डिफरेंस आपको आना चाहिए। देखो इस पूरे फ्रेज में गिवन दैट के बाद में यहाँ से लेकर के यहाँ तक कोई सब्जेक्ट वर्ब दिख रहा है आपको? ना कोई सब्जेक्ट है ना कोई वर्ब है। तो कहने का मतलब क्या है, ये पूरा जो फ्रेज है ना ये एक प्रेपोजिशनल फ्रेज बनेगा। गिवन दैट की जगह पे आपको गिवन का इस्तेमाल करना चाहिए इस चीज़ में, यानी इस केस में गिवन द ग्लोबल एग्जाम्पल्स, है ना। अगर यहाँ पे सब्जेक्ट वर्ब होता तो फिर आप उस केस में गिवन दैट लगाते। मान लीजिए जैसा लिखा होता given that there are numerous global examples, है ना। सब्जेक्ट वर्ब आते ही गिवन दैट का इस्तेमाल करें। अगर खाली पूरा फ्रेज हो बिना वर्ब के तो गिवन का इस्तेमाल करें। दोनों का मतलब एक ही है, सिंपल ही है। तो यहाँ पे दैट को निकालना था। चलो आगे बढ़ो अपने क्विज की तरफ, जल्दी से देख लो, छोटा सा आर्टिकल, छोटा सा quiz. Far sighted, short sighted के सिनोनिम यानी वन वर्ड आपसे पूछे हैं, सबको आते होंगे मेरे ख्याल से। डालो, एक भी डाल दोगे तो भी आंसर निकल आएगा। स्पूरियस का सिनोनिम पूछा आपसे, डूबियस होगा, इंजेन्युअस होगा, रोबस्ट होगा, स्पीशियस होगा, है ना। आ, हो सकता है ए बी और सी तीनों हो जाएं, हो सकता है डी सी और बी तीनों हो जाएं। तो जो भी इसके आंसर बनते हैं ना वो वो आपको सिनोनिम बताने हैं। फर्स्ट में आपसे पूछा है उस ऑल्टरनेटिव को चूज करो जो आर्टिकल की थीम को बताता हो, सेंट्रल आइडिया को प्रेजेंट करता हो। तो सेंट्रल आइडिया, इस आर्टिकल को अगर एक सेंटेंस में बताना हो तो सेंट्रल आइडिया आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? देख लो, चार स्टेटमेंट्स आपके सामने हैं। सरकार पे बहुत आरोप लगते हैं इंफॉर्मेशन फ्लो करने के, या सरकार जो है दिखाई देती है कि वो रिस्ट्रिक्ट कर सकी है इंफॉर्मेशन को ताकि ठेकेदारों को वो खुश कर सके, या फिर इंफॉर्मेशन और एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन और ग्रोथ के बीच का जो बैलेंस है वो बड़ा ज़रूरी है और इसके लिए ज़रूरी होती है ट्रांसपेरेंसी, या फिर ट्रांसपेरेंसी ज़रूरत से ज़्यादा हमेशा हर्ट करती है इकोनॉमिक सेंटिमेंट को। तो चारों में से कौन सा स्टेटमेंट आपको सही थीम या सेंट्रल आइडिया बताता है? अब मैंने हिंदी में बता दिया है, मेरे ख्याल से बहुत ईजी हो जाएगा चूज़ करना। फर्स्ट कमेंट में आंसर भी डाल दिया, वहाँ से मैच कर लो।
पाँचवें छः में दो एरर्स हैं। पहली एरर आपको मिलेगी यहाँ पे इस जो है इसके अंदर इस फ्रेज में, और दूसरी एरर आपको मिलेगी इस फ्रेज में। ढूंढो, कमेंट्स में आंसर रखें, वहाँ से मैच कर लेना। अंटिल देन एक लाइक और एक शेयर जरूर से दें। साइनिंग कोर्सेज अवेलेबल हैं ऐप पे, जाके फ़ायदा ले सकते हो। टाइम रहते ही कोर्सेज का फ़ायदा लेना है, ऐसा ना हो लास्ट मोमेंट पे आकर के आप मैसेज करें सर पंद्रह दिन रह गए, एक महीना रह गया। अभी जब वक्त है पढ़ने का तो पढ़ाई पे पूरा ध्यान दो। कंटेंट सारा अवेलेबल है एप्लीकेशन पे, राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का। ऐप को जाओ, कमेंट सेक्शन से डाउनलोड करो, फर्स्ट कमेंट से लिंक रखा है। कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर है व्हाट्सअप का, टीम से आप मैसेज करके बात कर सकते हैं व्हाट्सअप।